Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम देखेंगे %Scan builtin function के बारे में। तो मैंने यहाँ पे एक प्रोग्राम क्रिएट किया सीएल का, जिसमें हम स्कैन का डेमोन्स्ट्रेशन देखने वाले हैं। तो मैं इसको एडिट मोड में ओपन करता हूँ। डेमोन्स्ट्रेशन के लिए सबसे पहले तो हमने दो वेरिएबल डिक्लेयर किए हैं। पहला वेरिएबल नेम है जिसका टाइप कैरेक्टर है और इसमें हमने जो वैल्यू स्टोर की है वो है शर्मित। सेकंड वेरिएबल हमने बनाया एक डेसिमल टाइप का जिसका नेम है पोजीशन और इसकी लेंथ हमने रखी है फोर। तो ये दो वेरिएबल जो है वो हम यूज़ करेंगे इसके डेमो के लिए, स्कैन फंक्शन के लिए, ठीक है। और अब हम देखेंगे सिंटैक्स इसका और फिर समझेंगे कि स्कैन का पर्पस क्या है, कब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो सिंटैक्स तो इसका बहुत सिंपल है, आपको सिंपली लिखना है %Scan, उसके बाद में आपको पास करना सर्च आर्ग्यूमेंट, जो भी आप सर्च करना चाहते हो स्ट्रिंग के अंदर, और फिर सोर्स स्ट्रिंग, जिस स्ट्रिंग में आप सर्च करना चाहते हो, और थर्ड पैरामीटर है हमारे पास स्टार्टिंग पोजीशन। ये एक ऑप्शनल पैरामीटर होता है, अगर आप ये नहीं दोगे तो बाय डिफ़ॉल्ट वन पे सेट रहता है, बट अगर आपको किसी पर्टिकुलर पोजीशन से सर्च स्टार्ट करना है तो आपको यहाँ पे वैल्यू पास करनी होगी, ठीक है। तो सिंटैक्स से आपको क्लियर हो गया होगा कि जो स्कैन फंक्शन है वो एक पर्टिकुलर सेट ऑफ कैरेक्टर्स हमारे को अगर सर्च करना है किसी स्ट्रिंग के अंदर तो हम वो %Scan के हेल्प से चेक करते हैं, ठीक है, फाइंड करते हैं। तो %Scan सर्च आर्ग्यूमेंट में हम डाल देंगे जो भी कैरेक्टर, जैसे अगर अभी हम शर्मित देख रहे हैं तो अब लाइन नंबर 24 पे आप देखोगे सी एच जी वायर हम यूज़ कर रहे हैं, C H G wire command लिख के एफ फोर करना है आपको। यहाँ पे C L variable name pass करना है जिसमें हम वैल्यू स्टोर करेंगे। तो मैं अपनी वैल्यू स्टोर करना चाहता हूँ पोजीशन वेरिएबल में। तो स्कैन फंक्शन क्या करेगा, एक पोजीशन रिटर्न करेगा। अगर वो उसको लेटर मिलता है उस स्ट्रिंग के अंदर तो, तो वो पोजीशन रिटर्न कर देगा, अदरवाइज वो जीरो रिटर्न करेगा, ठीक है। तो %Scan सर्च आर्ग्यूमेंट में हमने पास किया ए, तो सिंपल आपको कोट्स में ए पास करना है सिंगल कोट में, और फिर आपको वो वेरिएबल का नेम पास करना है जिसके अंदर आपको सर्च करना है, और फिर आपको पैरामीटर पास करना है। ये ऑप्शनल पैरामीटर है, अगर आप इसको नहीं पास करोगे तो बाय डिफॉल्ट वन लेगा, अदरवाइज ये आप जो भी वैल्यू दोगे वहाँ से सर्च स्टार्ट करेगा, स्कैन स्टार्ट करेगा, ठीक है। इसके बाद में लाइन नंबर 26 पे हम जो भी ये पोजीशन रिटर्न कर रहा है उस पोजीशन को पहले कन्वर्ट कर रहे हैं कैरेक्टर में, और फिर हम उसको यूज़ कर रहे हैं S N D P G M M S G command में, जिससे कि हम उसका आउटपुट देख सकें, ठीक है। और S N D P G M M S G में हम सिर्फ कैरेक्टर ही पास करते हैं, डायरेक्टली डेसिमल वैल्यू पास नहीं कर सकते, इसलिए हम इसका कन्वर्जन कर रहे हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं हमने यहाँ पे स्कैन में कंडीशन क्या दिया है कि हमारे को ए फाइंड करना है नेम के अंदर। नेम क्या है, नेम है शर्मित। तो यहाँ पे कौन सी पोजीशन पे A, one two three, third position पे है, और हमने सर्च स्टार्ट कहाँ से किया, वन से। अगर मैं इसको हटा भी दूंगा तो भी ये बाय डिफॉल्ट वन से ही स्टार्ट होगा। तो अभी हमारे को आउटपुट मिलना चाहिए थ्री। तो इसको सेव करते हैं, कंपाइल करके आउटपुट देखते हैं। कंपाइल हुआ सक्सेसफुली, कॉल किया तो हमारे को मिला पोजीशन थ्री जो सही है, ठीक है। अब हम इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके देखते हैं। जैसे अगर मेरे को सर्च स्टार्ट करना है बट किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन से, जैसे मेरे को फिफ्थ पोजीशन से, फोर्थ पोजीशन से स्टार्ट करना है, तो मैं यहाँ लिख दूंगा फोर अब फोर्थ पोजीशन से अगर लेटर ए मिलता है तो हम, हमें उसकी पोजीशन मिलेगी, अदरवाइज वो ज़ीरो रिटर्न करेगा। तो ये रिटर्न कर रहा है ज़ीरो, क्योंकि फोर्थ पोजीशन से अगर हम सर्च स्टार्ट करेंगे तो हमारे को कोई भी ए नहीं मिल रहा। जैसे one two three four, fourth यहाँ से स्टार्ट हुआ, उसके बाद में कोई ए नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से ये सर्च वर्क करता है। अभी अगर हम इसका पैरामीटर नहीं दें तो क्या होगा, जैसे अगर मैं ये पैरामीटर ही हटा देता हूँ थर्ड वाला जो ऑप्शनल होता है, और आप कंपाइल करते हैं तो ये क्या करेगा, बाय डिफ़ॉल्ट स्कैन सर्च करेगा अपना फर्स्ट पोजीशन से, तो वैल्यू मिलेगी हमारे को वही थ्री, तो इसने थ्री रिटर्न किया, ठीक है। अब हम पोजीशन वाला भी एक बार, जैसे अगर मैं इसको यहाँ पे, यहाँ पे एक और ए लगा देता हूँ शर्मित के बाद में, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे फोर्थ पोजीशन से वापस सर्च करते हैं, तो इस केस में इसको मिलना चाहिए लेटर ए, और लास्ट पोजीशन ये रिटर्न करेगा। तो मैंने किया फोर्थ पोजीशन से सर्च स्टार्ट करो, कंपाइल करो, इसमें कुछ इशू आया, देखते हैं एक मिनट। यहाँ पे हमने फोर्थ पोजीशन पास किया, ओके हाँ, तो हम इसमें इशू ये आया कि हमारा जो लेंथ है इसका कैरेक्टर का वो सेवन हमने पास किया, इसको एट कर देते हैं और अब कंपाइल करते हैं। अभी कंपाइल हो गया, ठीक है। वो इशू ये था कि हमने जो लेंथ उसकी पास की थी यहाँ पे सेवन थी और हम उसमें कैरेक्टर जो पास कर रहे थे वो सेवन से ज़्यादा थे। तो अब हमने डबल ए किया, इसको कंपाइल करते हैं, फिर से कॉल करते हैं, तो ये रिटर्न कर रहा है एट्थ पोजीशन, क्योंकि एट्थ पोजीशन पे हमारे पास ए है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा स्कैन फंक्शन वर्क करता है। जो भी आपको कैरेक्टर सर्च करना है आप उसका नेम पास कर सकते हो, मीन्स उसका जो आर्ग्यूमेंट, सर्च आर्ग्यूमेंट में आप उसको पास कर सकते हो, और फिर वो उसकी पोजीशन अगर उसको मिलता है तो रिटर्न करेगा, अदरवाइज वो ज़ीरो रिटर्न करेगा। तो आई होप अभी आपको ये क्लियर हुआ होगा कि कैसे हम स्कैन फंक्शन का यूज़ करते हैं। ये बहुत ही यूज़फुल बिल्ट इन फंक्शन है, क्योंकि जब भी आप कोई लॉजिक लिखते हो जिसमें आपको सर्चिंग की रिक्वायरमेंट होती है तो आप स्कैन यूज़ करते हो। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं स्कैन और चेक का। एक हमने पहले वाले सेशन में देखा था कि चेक फंक्शन कैसे वर्क करता है। तो चेक फंक्शन में हम क्या करते हैं, नॉन अकरेंस फाइंड करते हैं, और इसमें हम फाइंड करते हैं एग्जैक्टली वो पोजीशन जहाँ पे वो करेक्टर एग्जिस्ट करता है। तो यही दोनों में डिफरेंस है। आरपीजी सेशंस में भी हमने डिफरेंस देखा था प्रॉपरली, तो अगर आप वो सेशन भी देखते हो आरपीजी वाला जिसमें हमने डिफरेंस बिटवीन कैर और स्कैन और चेक किया था, तो वही सेम ऑपरेशन यहाँ भी अप्लाई करता है। खाली इसमें सिंटेक्स का डिफरेंस है, यहाँ पे सिंटेक्स में कॉलन नहीं आता, हम directly search argument, source string और स्टार्टिंग पोजीशन पास करते हैं। तो आई होप ये अब सब आ, सभी को क्लियर हुआ है। नेक्स्ट सेशन में हम कुछ और टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.